मैं हूँ आपका जिविग्यान सिक्षक और आप देख रहे हैं मेरा यूटूब चैनल बायलोजी एक्सट्रा आज हम बात करने वाले हैं कुछ अमेजिन टॉपिक की यहाँ टॉपिक आप से जुड़ा है मुझसे जुड़ा है और इस प्रकृति में पाए जाने वाले सभी जीवों से जुड़ा हुआ है तो क्या है आज का टॉपिक चली हम उस पर बात करते हैं और आज का हमारा टॉपिक है पॉपलेशन इंटरेक्शन जिसे हम कहते हैं जीव संख्या अंतर क्रियाएं या हम इसे एकलोजिकल इंटरेक्शन भी कहते हैं या हिंदी में कहें तो पारसपरिक अंतर क्रियाएं भी हम इसको कहते हैं क्या है ये और ये कितने प्रकार का होता है और क्या जीवों को इससे कोई फाइदा है या नहीं है तो इनी चीजों को समझते हैं हम, सबसे पहले हम समझते हैं कि जीव संक्या अंतर क्रियाएं या पॉपलेशन इंडरेक्शन है या आप लोगों को मालूम है कि कोई भी जीव जहां रहता है वहाँ उतका environment कहलाता है तो हम किसी environment की बात करते हैं या ecosystem की बात करते हैं तो यह मुखिरूप से दो component से मिलकर बना होता है दो घटकों से मिलकर बना होता है इसमें सबसे first है biotic factor या अजैविक कारण और दूसरा है जैविक कारण और दूसरा क्या है biotic factor या अजैविक कारण के अंतरगत उन कारणों को समिल किया जाता है जिनमें जीवन नहीं पाए जाता है जैसे temperature हो गया कहना चिए वाईउ हो गई या म्रदा हो गया यह बहुत सारे कारण है वहीं पर बायोटिक फेक्टर की बात करते है तो बायोटिक फेक्टर के अंतरगत जीवधारियों को समिल किया जाता है जीवों को समिल किया जाता है और हमें मालूम है कि इस प्रकृति में कोई भी जीव स्वतंत रूप से जीवन यापन करने में सक्षम नहीं है वहाँ प्रतेश और आवा प्रतेश रूप से दूसरे जीवों के साथ जुड़ा हुआ है अर्थार दो जीवों के बीच में परस पर ऐसा संबंद स्तापित हो जाता है जिससे दोनों को फायदा होता है या किसी एक को फायदा होता है तो जीवधारियों के बीच में पाए जाने वाले इसी अंतर संबंद को जीव संख्या अंतर क्र कि खेत्र विसेज में पाइजाने वाले जियों के बीच उसा सम्बंद जो भोजन आस्रय के लिए, प्रजनन्र के लिए हो या शुर्क्षा की लिए हो तब इस प्रकार का जो संबन्ध है यही संबन्ध जीव संख्या अंतर क्रियाएं कहलाता है अब यह अंतर क्रियाएं या तो सकारात्मक हो सकती है या नकारात्मक हो सकती है यह संबन्द कैसे हो सकता है इस रूप से हो सकता है या इस रूप से हो सकता है वही पर यहां संबन्द एक ही जाती के सदश्यों के बीच भी हो सकता है और भिन प्रजाती के सदश्यों के बीच भी हो सकता है अब यह संबन्द होता क्यों है यह संबन्द होता है भोजन के उनको सुरक्षा मिलती हो, सुरक्षा के लिए हो सकता है, या फिर हो सकता है, ट्रांस्पोर्टेशन के लिए हो, परिवाहं के लिए, ये इस प्रकार के संब्द को स्थापित किया जाता है. चलिए, अब यहां पर देखें, जिदने भी साइंटिस्ट हैं, उनके द्वारा अल गलाग तरीके से, एकोलोजिकल इंट्रेक्शन को डिफाइन किया गया है, बताया गया है, लेकिन जनरली अधिकांस, जो वैक्या निखाया है, अधिकांस एकोलोजिस्ट है, उन्होंने जब भी प्लांट के बीच में पाई जाने वाले अंतर संबंदों की बात हुई है, त दो जीर साथ साथ रहते हैं, जिससे दोनों को फायदा होता है, या एक को फायदा होता है, दूसरे को फायदा हो या ना हो, तो इस प्रकार का जो संबंद है, वो क्या कहलाता है, और इसी उद्रेश की पूर्ती के लिए डी बेरी के द्वारा, इस सब्द का इस्तमाल किया गया है एक अब यहां पर हम बात करते हैं कि यह जो संब्द होते हैं Population interaction और दूसरा है नेगेटिव interaction सकारात्मक अंतरक्रिया और दूसरा है नकारात्मक अंतरक्रिया चलिए अब इनको हम थोड़ा सा डिटेल में समझते हैं कि population interaction दो प्रकार के होते है करने वाले दोनों सदस्यों को लाब होता है या एक सदस्यों को लाब होता है तो दूसरे को हानी भी नहीं होता है उसे कुल फर्क नहीं पड़ता है इस प्रकार के इंट्रेक्शन में मुखे रूप से जिसको हम सिंबोयसिस कहते हैं सहजीविता को भी दो भागों में बाटा गया है सहब करिता और सहबोजीता दूसरा है आतिर सहयोग या प्रोटो को आपरेशन और तीसरा है अब मार जाले वहीं पर आ जएए अब हम बात करते हैं नेगेटिव इंट्रेक्शन की यह ऐसी अनु इस प्रकार की अंतरक्रिया नेगेटिव इंट्रेक्शन कहलाती है जैसे की कॉंपिटिशन प्रतियोगिता परजीविता परभक्षान प्रतिजीविता यह इस प्रकार के एक्जामपल है जिसमें किसी ना किसी को नुकसान होता है अब जो नेगेटिव इंट्रेक्शन है उ कि positive interaction या सकारात्मक अनुक्रियाएं वे अनुक्रियाएं हैं जिसमें दोनों जियों को लाव होता है या यदि एक को लाव होता है तो दूसरे को हानी भी नहीं होती है चलिए ये तीन प्रकार की बात किये थे हमने सह जीविता, आदि सह योग और अपमार्जन की तो इसमें से सबसे पहले हम देखते हैं सह जीविता और इसके साथ ही साथ ये भी जानगे की कोशिस करेंगे कि यहाँ पर हम ने फ्लस फ्लस या प्लस जीरो या अज़नी दूसरे प्रकार का indication क्यों किया गया है तो सबसे पहले हम बात करते हैं सह जीविता या सह जीवी क्या होते हैं जब दो जीव साथ साथ रहते हैं तब इस प्रकार के जीवों को सह जीवी कहा जाता है और इस प्रकार का जो संबंध है वो सह जीविता कहलाता है ठीक है इस प्रकार के संब्द में दो विभिन जीओं के मद्द पाया जाने वाला वहां अंतर संब्द जिसमें एक या दोनों जीओं को लाँ होता है अत्वा एक को लाँ होता है तो दूसरे को हानी भी नहीं होती है तो इस प्रकार का जो संबन्ध होता है वो सहजी वीता कहलाती है अब ये सहजी वीता का जो संबन्ध है वो सतत्रूप से हो सकता है या असतत्रूप से हो सकता है पूरे जीवन परियंद चल सकता है या छाणिक हो सकता है कुछ समय के लिए हो सकता है यह यह इस प्रकार का जो संबन्द क्यों इस्थापित होता हुए इस प्रकार का संबन्द चिदी सी बात है भोजन के लिए आवास के लिए प्रजनन के लिए सुरक्षा के लिए इस प्रकार का सम्मन्द इस्ताफित होता है देखे इस प्रकार का जो सम्मन्द है इनको हम दो केडिगरी में बाट सकते हैं सबसे पहला है सहुप कारिता या म्यूचालिज्म और दूसरा है सह भोजीता तो सबसे पहले हम समझते हैं सहोग कारिता या म्यूचालिज्म को देखें, यहां पर लिखा हुआ है, प्लस प्लस का चिंद बना हुआ है, इसका मतलब यह है कि दो जियों के बीच में पाए जाने वाला वहां अंतर संबन, जिसमें दोनों जियों को लाव होता है, सहोग कारिता या म्यूचालिज्म कहलात इसके बहुत सारे example हम देखते हैं इसको मुक्रूप से दो केटेगरी में बढ़ा गया है सबसे पहले obligate mutualism या जिसको बोलते है विकल्पी mutualism और दूसरा है हेकल्टेट्यूब mutualism या विकल्पी mutualism अब इनको भी थोड़ा समझ ले obligate या विकल्पी mutualism से ताथ पर ये है कि दो जियों के बीच में पाए जाने वाला वहा सम्बन जो अनिवारी होता है यदि दोनों को अलग-अलग कर दिया जाए तो दोनों का अस्तित्व नहीं रहता है तब इस प्रकार के जो mutualism है इसको कहा जाता है obligate mutualism ठीक है इसको जड़ा थोड़ा से example के थूरू भी समझेंगे आप और हेकल्टेट्यू का मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि यदि दोनों साथ-साथ रहेंगे तो दोनों को फायदा होगा लेकिन अगर मान के चलिए अगर मान के चलिए सम्मझ इस्ताविद करने के बाद ये अलग हट भी गए तो नुपसान नहीं होगा ठीक है तो चलिए हमने इसके इसका अच्छा आपके आपके क्या होता है अगर हम लाइकें की बात करते हैं तो यहां जो है किसका संबन है एलगी और संजाई का संबन है अब यह दोनों क्या काम करते हैं दोनों मिलका साथ साथ जीवाने आपन कर रहे तब ऐसी था आभे क्या कहला रहे हैं लाइके इन कहला रहे ठीक आ ऑफ फोटो सिंथेसिज़ के और भोजन बनाने के भस्चाथ यहा फंजाई को भी प्रदाम करता है वही फंजाई कैसा होता है सेप्रोफिटीक होता है सड़े गले कार्मिक पधार्तों से जो है कार्मिक पधार्तों को औहसोसित करता है और औहसोसित करने के साही यहां किसको दे देता है elgi को भी दे देता है ठीक है तो दोनों की जो आज सकता है वह पूरी होती है अब अगर मांगी चलिए इनमें से किसी को भी हटा दिया जाए तो उनका अस्तित्व समाप्त हो जाता है तब इस प्रकार का जो मियूसा लिज्व है वो क्या कहलाएगा अब चलिए दूसरी तरफ देखे दूसरा एकामपल देखे कवक मूल अब सबसे पहले समझ ले कि कवक मूल क्या होता है कवक और उच्चुवर्गी पौधों की जड़ों के बीच में पाया जाने वाला जो संबन है वहाँ कवक मूल कहलाता है उछ्युवरगी पॉदोगी जड़ो और कवक के बीच में पाए जाने वाला संभन, क्या कहलाता है? कवक मूल कहलाता है. क्या होता है कि जड़ों के अंदर प्रेवेश कर लेता है या जड़ों के बहार संभन इस्ताबित करता है, तो एक नए प्रकार की सरचना का निर्मान हो और यही नए प्रकार की जो सरचना होती है, इस सरचना को कवकमूल कहा जाता है, यह मुक्य रुप से तीन प्रकार का होता है, बाह कवकमूल, अंदा कवकमूल और बाह अंदा कवकमूल, ठीक है, इस पर हम किसी अन्य वीडियो में और बात करेंगे, तीसरा एक्जामपल भी कहते हैं, इसमें मुक्रुप से जैसे चना, अरहा, सेम, मटर, ये आ जाते हैं, जिनमें ले ग्यूं पाए जाता है, फलिदा जिनके फल होते हैं, इनकी जड़ों की अगर हम बात करें, तो यहाँ पर छोटी-छोटी गाठे पाए जाती है, ठीक है, नोडियूल्स पाए ज नाइट्रोजन के योगिकों में परिवर्थित करता है, और इसे पोधे को प्रदान करने का कारी करता है, तो दोनों के बीच में ये जो संबन्द स्थाफित हुआ है, ये कैसा अबलिकेट है, अगर इन में से किसी को भी हटा दिया जाए, तो दोनों को लुक्सान होता है, नाइट्रोजन का अस्तितुर समाप्त हो जाता है, इसी प्रदार से हाइड्रायं क्लोरेला वल्गेरिस के बीच में पाय जाने वाला संबन्द भी जो है सहब कारीता का अच्छा एक्जामपल है, चलिए, अब दूसरे तरह आते हैं सहभोजीता के तरफे, ठीक है, सहभोज होता है, परन्तु दूसरे जीव को ना तो लाव होती है और ना हानी होती है, तब इस प्रकार का जो संबन्द है वहां कहलाता है सहभोजीता, ठीक है, सहभोजीता को हम दो भागों में बाट सकते हैं, यह या तो सतत हो सकता है, या असतत हो सकता है, सतत भी हो सकता है, और कै एक्टो कॉमेंसेलिजम जो कंटीनिवेस है उसको हम क्या कह सकते हैं एक्टो कॉमेंसेलिजम और इंडो कॉमेंसेलिजम अब दोनों को थोड़ा समझे say एक्टो कॉमेंसेलिजम से तात्पर ही क्या है जब कोई जीव कोई दूसरे comfortable आश्रित रहकर सरसंबंद इस्थापित करता है तब इस प्रकार की जो सहबोजीता है उसको हम बाहे सहबोजीता या एक्टो कॉमांसैलिज्म कहतें example देखें इसके अच्छा सा एक्जामपल है एपफाइट्स और एपफिक्पाइट्स क्या होते हैं इसको हिंदी में बोलते हैं उप्रोई है जैसे आपने देखाओगा वीबिनप्रकार के जो पादे होते हैं जो हाईयर प्लांट होते हैं, आम का पौधा हो गया, या महुआ का पौधा हो गया, उसके उपार आर्किट्स पाए जाते हैं, अब दोनों के बीच में संब्ध इस्थाफित हैं, केवल यह संब्ध आस्रे इस्थाफित ही होता है, बाकी दूसरा कोई उसको फायदा नहीं होता, को आसोसित कर लेता है, जल की प्रूती हो जाती है, और साथ में प्रकास अंसलेशन की किरिया के दोरा अपने भुजन का निर्माण चुम कर लेता है, ठीक है, इपिफाइट्स से तातपरी समझ में हैं आपको, इपिफाइट्स का मतलब है, जब कोई पोधा, दूसरे पोध उपर निवास करने लग जाता है, तब इस प्रकार का जो सम्मंध है, वो कहलाता है, एपिजोंस कहलाता है, ठीक है, अब इसके एक्जामपल जैसे सकरफिस, ठीक है, यह जो सकरफिस है, सार्प के साथ चिपग जाती है, और चिपग जाने के बाद, चिपग जाने के बाद क ट्रेबल करती है, वहीं पर देखें, इंडो कॉमेंसेलिज्म की बात कर ले थोड़ा सा, इंडो कॉमेंसेलिज्म से तत पर ही है कि ऐसा अंतर संबंध है, जिसमें कोई जीव, दूसरे जीव के शरीर के अंदर, रहकर अंतर संबंध स्थाफित करता है, जैसे एक्जामपन, मन इस चीरीच एकोलाई को क्या फायदा है, कि वाद आस्राइ मिलना है, लेकिन मनुष्यकों क्या फायदा है, उसका जो फूड मटेरियल है, उस फूड मटेरियल डाजेस्ट करने में ये मतद करते हैं, जैसे हम प्रोटो काउपरेशन कहते हैं, अगर आप जहां पार धियां तो हमने दो बार्ट प्लस प्लस लिखा है, अथा है, दो जीओं के बीच में पाय जाने वाला वहा अंतर संब्द जिसमें दोनों जीओं को लाव होता है, परंतु दोनों जीओं की सहभागीता, उनके उप्तर जीविता के लिए आरश्यक नहीं होती, इस प्रकार अस्राइ सहभेग मन्द आदि सहयोग या प्रोटो को आपरेशन कहलाता है, उनके दो जीओं के बीच में पाय जाने वाला वहा अंतर संब्द जीओं को लाव होता है, तदा दोनों जीओं की उत्तर जीविता के लिए उनको जीवित रहने के लिए आश्यक नहीं होती, इस प्रकार का सहभेग मन्द आदि सहयोग या प्रोटो को आपरेशन कहलाता है, अगर इसकी हम बात कर लें, और किस चीज की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं इसके मुख्य मुख्य पाइंट्स की, सबसे पहली बात यहाँ जीओं की उत्तर जीविता के लिए जरूरी नहीं होता है, य इसके बहुत सारे एक्जामपल देखने को मिलते हैं, जैसे कि चिलेंट्रेट एनिमन, सी एनिमोन, तथा हर्मिट क्रेव, जिसे हम यूपे गुरश भी कहते हैं, के बीच में पाइजाने वाला संबन, इसकी बात कर रहा है, चिलेंट्रेट एनिमन, सी एनिमोन, जिसे हम रहा है, खाली कवच के उपर स्विले एनिमोन क्या काम करता है? खाली कवच के उपर मिवास करता है, जब क tatal कि कवच के अंदर के बेचने ऐ हौ खर्मिट क्रेव में रहता है, आप दोनओं को फाएदा क्या होता है, वहाँ इसस म्मापल क्रेव को सुरक्षिया हूँ, गोर क्रमिट की रोल है इसन Two Pin क्रता है करा रहा है दूसरी का दूसरा क्म Aa को फ्री ट्रेविलिंग करता है意思 कि दूसरे संवंद को देखें दूसरे संवंद के मवेशी कि पक्षियों के बीच में पाए जाने वाला विद네 का रहते हैं और चर्थे ड़ेविन कर रहते तो वहां पर बहुत सारे पक्षी आ जाते हैं और उनके बीच में संबन इस्थापीद हो जाता है यहां प्रोटो कॉपरेशन का एक अच्छा एक्जामपल है जरुत है तो संबन इस्थापीद कर लिए नहीं है तो अलग-अलग जिवान या पन कर रहे हैं वहीं बादेखें तिक बर्ड और गेंडे के बीच में पाए जाने वाला संबन तिक बर्ड वा गेंडे के बीच में पाए जाने वाला जो संबन है यहां भी इसका अच्छा एक्जामपल है वहीं पर मगरमच और पक्षी के बीच में पाए जाने वाला संबन आपको याद होगा कि हमने वहां उताने की नहीं सच्छा नहीं होता है तो पक्षी यह वहां उसकी सहत्ता करते हैं यह जो संवन्धं यह संवन्ध है भी ही शमजधारा संवन्ध है करता है मगर मच के मुह में पानी से बहार आकर अपना जब्रा है और यह पक्षी उसके अंदर प्रवेस कर जाता है वहाँ दातों के बीचों में जम्हुए कीचन को अलग करता और उनमें उपस्तित जो भी परजीवी हैं उन परजीवियों को भोजन के रूपे ग्रहन करता है या दोनों के बीच में होने वाला है जो संबंद है बहुत ही महत्पूर संबंद है अब देखें अगर कलतना की जिए कि उसी दौरान अगर मगरमच्छ ने मुह बंद कर लिया पर यह संबंद पूर्दा कैसा है वैकल पिर तो यह सारे के सारे जो इग्जाम्पर है वो किसके है आधिशीयों के एक और चीज को देखें इसरा है अपमार्जन या इसके वैंजिंग कि जब हम बात करते हैं तो यहां पर हमने लिखा है प्लस जीरू के बीच में पाय जान दोने वाला बहां अन्तियसमद असफंवहत अधिक सारे को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है कि सब्सक्राइब कि जलीए इसको थोड़ा है कि कुछ जीवूद के म्रथध सरीर को ए जीव जो होते हैं उनके मास्क को भोजब की रूप में घहनन करते हैं आइसे जीव को है अपमार्जक फैराते है और ऐसे जीव के बीच में बनने पर नहीं पर तो इस परकार से हम ने देखा शकार आत्म का कल्यां जिसमें यह तो दोनों जिएगों को फाइदा होगा ना तो नुक्सान होगा ऑर ना को सकता है फार्फ कि नहीं परच हो झाल झाल